दक्षिण विधानसभा उपनिर्वाचन के लिए होम वोटिंग, घर घर पहुंचकर बुजुर्गों और दिव्यांग मतदाताओं का लिया जा रहा है वोट। नमस्कार, आप देख रहे हैं दूरदर्शन समाचार, मैं हूँ लीना साहू। अब समाचार विस्तार से। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कहा है कि भारत धम्म की पवित्र भूमि है और हर युग में यहाँ महान गुरु और रहस्यवादी हुए हैं। नई दिल्ली में पहले एशियाई बौद्ध शिखर सम्मेलन को संबोधित करते हुए राष्ट्रपति ने कहा कि भगवान बुद्ध का इन पथ प्रदर्शकों में अद्वितीय स्थान है। उन्होंने इस बात पर प्रकाश डाला कि बोधगया में बोधि वृक्ष के नीचे सिद्धार्थ गौतम का ज्ञान प्राप्त करना इतिहास में एक अद्वितीय घटना है। राष्ट्रपति ने कहा कि आज दुनिया कई मोर्चों पर अस्तित्व के संकट का सामना कर रही है, लेकिन बौद्ध समुदाय के पास मानव जाति को देने के लिए बहुत कुछ है। उन्होंने इस पर चर्चा करने की आवश्यकता पर बल दिया कि एशिया को मजबूत करने में बौद्ध धर्म की क्या भूमिका है और यह कैसे एशिया और दुनिया में वास्तविक शांति ला सकता है। उन्होंने कहा कि बौद्ध धर्म का प्रमुख संदेश शांति और अहिंसा पर केंद्रित है और इस बात पर जोर दिया कि आज दुनिया को करुणा की आवश्यकता है।
He not only attended incomparably rich insights into the working of the human mind, he also chose to share them with all people in the spirit of Bahujana Sukhaya, Bahujana Hitaya Cha, for the welfare of the masses. For 45 years after his enlightenment, he went from place to place preaching the Dharma. He took his message to a variety of audiences, kings and artisans, men and women, monks and lay people. The spiritually, to spiritually involved people, he explained the causes and conditions that shape human experience. To ordinary people, he taught how to lead a moral life.
संस्कृति मंत्रालय अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध परिसंघ के सहयोग से बौद्ध धर्म को सम्मानित करने के लिए दो दिवसीय शिखर सम्मेलन का आयोजन कर रहा है। शिखर सम्मेलन का विषय है एशिया को मजबूत बनाने में बुद्ध धर्म की भूमिका। सर्वोच्च न्यायालय ने बहुमत से व्यवस्था दी है कि सभी निजी संपत्तियां समुदाय के ऐसे भौतिक संसाधनों का हिस्सा नहीं है जिन्हें संविधान के अनुच्छेद उनचालीस बी के तहत सरकार अनिवार्य रूप से पुनः वितरित कर सके। लेकिन न्यायालय ने यह कहा कि कुछ निजी संपत्तियां इस श्रेणी के दायरे में आ सकती हैं, बशर्ते वे समुदाय के लिए महत्वपूर्ण और उपयोगी हों। प्रमुख न्यायाधीश डीवाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली नौ सदस्यों की पीठ ने एक के मुकाबले आठ मतों के बहुमत से यह व्यवस्था दी है।
इसके अन्य सदस्यों में न्यायमूर्ति ऋषिकेश रॉय, बीवी नागरत्ना और सुधांशु धुलिया भी शामिल थे। न्यायमूर्ति नागरत्ना ने आंशिक सहमति व्यक्त की, जबकि न्यायमूर्ति धुलिया इस व्यवस्था से सहमत नहीं थे। न्यायालय के इस निर्णय ने पूर्ववर्ती उन व्यवस्थाओं को रद्द कर दिया जिनमें निजी संसाधनों को व्यापक तौर पर सामुदायिक परिसंपत्तियों में शामिल किया गया था। इसमें कहा गया कि इस मामले में पहले दिए गए वक्तव्य बाध्यकारी नहीं थे। राज्य सरकार ने आज छत्तीसगढ़ राज्य अलंकरण पुरस्कारों की घोषणा कर दी है। ये पुरस्कार 36 विभिन्न क्षेत्रों में दिए जाएँगे। उप मुख्यमंत्री अरुण साव ने रायपुर में प्रेस वार्ता को संबोधित करते हुए कहा कि उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ कल राज्योत्सव के समापन समारोह में राज्य अलंकरण सम्मान प्रदान करेंगे। उन्होंने बताया कि निर्णायक मंडल द्वारा चयनित नामों और संस्थाओं को यह पुरस्कार दिए जाएँगे।
कल राज्य अलंकरण पुरस्कार देश के उपराष्ट्रपति माननीय जगदीप धनखड़ जी देने वाले हैं। इस बार सरकार ने तय किया है कि हम 36 36 अलंकरण उपराष्ट्रपति महोदय के हाथों दिलाने वाले हैं।
समापन समारोह में नवभारत दैनिक हिंदी समाचार पत्र के पत्रकार भोलाराम सिन्हा को प्रिंट मीडिया के लिए और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से न्यूज 24 चैनल के पत्रकार मोहन तिवारी को चंदूलाल चंद्राकर स्मृति पत्रकारिता पुरस्कार दिया जाएगा। पुरस्कार के लिए चुने जाने पर पत्रकार भोलाराम सिन्हा और मोहन तिवारी ने खुशी जताई।
पुरस्कार जो मिला है वह सम्मान पाकर मुझे गौरवान्वित महसूस कर रहा हूँ और इस पुरस्कार की गरिमा को बनाए रखना मेरे लिए चुनौती होगी और इस पुरस्कार के मैं काबिल हूँ या नहीं हूँ मुझे पता नहीं, लेकिन लोगों ने मुझे इस पुरस्कार के लिए चुना है, उसके लिए मैं आभार व्यक्त करता हूँ और हृदय से धन्यवाद देता हूँ।
ये पत्रकारिता में चंदूलाल चंद्राकर पुरस्कार प्राप्त करना गर्व की बात है और इस पुरस्कार की घोषणा के बाद मैं अपने आप को गौरवान्वित महसूस कर रहा हूँ। मैं सबका आभार व्यक्त करता हूँ। आज ये पुरस्कार और ये सम्मान मुझे नहीं मिल रहा है, मुझे बनाने वाले, गढ़ने वाले, पत्रकारिता के क्षेत्र में काम करने वालों को ये सम्मान मिल रहा है। और।
इसके अलावा अंग्रेजी मीडिया से द हितवाद रायपुर के समाचार संपादक मुकेश एस सिंह को मधुकर खेर स्मृति पत्रकारिता पुरस्कार और पंडित माधवराव सप्रे राष्ट्रीय रचनात्मक सम्मान से अतुल जैन को सम्मानित किया जाएगा। खबरों का सिलसिला आगे भी जारी रहेगा। अब लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक।
Hey girls, Hi, congratulations. आज तो पार्टी चाहिए। पहले चैंपियन के साथ सेल्फी लेंगे।
आइडिया, यही करते हैं पार्टी।
पिज्जा पार्टी। ये चल अपना कार्ड और पिन दे।
मेरे कार्ड की डिटेल्स मैं खुद ही डालूँगी। आरबीआई कहता है अपना पिन, ओटीपी, सीवीवी या इंटरनेट बैंकिंग पासवर्ड किसी के साथ शेयर ना करें। ऑनलाइन बैंकिंग सिर्फ अपने कंप्यूटर, मोबाइल और सिक्योर नेटवर्क से करें।
बाय गर्ल्स, कहाँ जा रही है? सुना नहीं, नो शेयरिंग।
आरबीआई कहता है जानकार बनिए, सतर्क रहिए।
ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। रायपुर दक्षिण विधानसभा उपनिर्वाचन के तहत आज से होम वोटिंग शुरू हो गई है। मतदान दल अब पचासी से अधिक उम्र के बुजुर्गों और दिव्यांगों के घर पहुंचकर वोटिंग करा रहा है। रायपुर कलेक्टर और जिला निर्वाचन अधिकारी डॉक्टर गौरव सिंह के मार्गदर्शन में नगर निगम आयुक्त अविनाश मिश्रा ने आज रायपुर कलेक्ट्रेट परिसर में से होम वोटिंग के लिए मतदान रथ को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। इस मौके पर मतदान दल के सभी कर्मियों का स्वागत किया गया। मतदान रथ आज रायपुर के मालवीय रोड पहुंचा, जहां अंठानवे वर्ष की विटाना गुप्ता ने अपने घर पर ही बैलेट पेपर के माध्यम से मतदान किया। बुजुर्ग मतदाता ने कहा कि भारत निर्वाचन आयोग की ओर से शुरू की गई होम वोटिंग सुविधा से उन्हें मतदान का मौका मिला है। वहीं टिकरापारा निवासी दिव्यांग मतदाता हेमंत बरछिहा ने भी अपने घर पर मतदान किया। वे बताती हैं कि चलने फिरने में बहुत तकलीफ होती है, ऐसे में मतदान घर पर होना बहुत ही अच्छी बात है। इसी तरह नयापारा निवासी बुजुर्ग मतदाता रुक्मणी बाई तिवारी ने बताया कि उम्र अधिक होने से मतदान केंद्र में आने जाने में दिक्कत होती थी, लेकिन घर पर मतदान दल पहुंचा और मतदान आसानी से हो गया। बंजारी माता चौक में रहने वाली मतदाता कमला साहू ने भी अपने घर से मतदान कर खुशी जताई। उप निर्वाचन अधिकारी उमाशंकर बंदे ने बताया कि घर पर मतदान की सुविधा से बुजुर्गों और दिव्यांग मतदाता को उपचुनाव के लिए वोट डालने में सुविधा हो रही है।
घर में जो 85 प्लस एज के रहते हैं और जो पीडब्ल्यूडी जो फिजिकली डिसेबल रहते हैं, उन लोग जो सहमति दिए हैं उनको आज घर घर जाकर वोटिंग कराई जा रही है। इसमें कुल 127 ऐसे हैं जिन्होंने सहमति दी थी अपने घर में वोट करने के लिए, उनके लिए हमने पूरी व्यवस्था कर रखी है। आज प्रातः 9 बजे इनकी रवाना की गई टीम को और 3 दिनों तक ये होम वोटिंग कराई जाएगी, 5 तारीख को, 6 तारीख को और 7 नवंबर को। इसके लिए हम लोगों ने 6 टीम बनाई है, 4 टीम जाके वोट कराएगी, 2 टीम रिजर्व मोड पे रखे हुए हैं। इसमें जो मतदान दल में आपके मतदान अधिकारी होते हैं 2, एक माइक्रो ऑब्जर्वर होता है, कैमरा पर्सन होता है, पुलिस की भी टीम रहती है, मजिस्ट्रेट भी रहते हैं। इसमें आपके जो पॉलिटिकल पार्टी और कैंडिडेट हैं उन लोग को भी ये सूचना दी गई है कि ये पूरी प्रक्रिया को देखकर वो अवलोकन कर सकते हैं और हमारी तैयारी पूरी है और शांतिपूर्ण हम लोग मतदान कराने के लिए प्रतिबद्ध हैं।
रायपुर दक्षिण विधानसभा क्षेत्र में उपचुनाव के लिए होम वोटिंग की सुविधा 7 नवंबर तक दी जाएगी। स्पॉट बिलिंग और मीटर रीडिंग श्रमिक ठेका कर्मचारी महासंघ छत्तीसगढ़ के मीटर रीडर्स ने राज्य सरकार से उन्हें संविदा नियुक्ति देने सहित अन्य मांगे की हैं। सक्ती जिले के माल खरौदा में मीटर रीडिंग का काम कर रहे युवाओं ने कहा कि वे वर्षों से काम कर रहे हैं, लेकिन उन्हें पूरे महीने का काम और पर्याप्त वेतन नहीं दिया जा रहा है। साथ ही स्मार्ट मीटर लगने के बाद वे अपने कामकाज को लेकर भी चिंतित हैं।
विगत पंद्रह बीस वर्षों से हम लोग मीटर रीडिंग का काम करते आ रहे हैं, जिसकी उम्र अब लगभग लगभग चालीस प्लस है सभी का। और अन्य कामों में अभी लगाए नहीं मतलब कर भी नहीं सकते। स्मार्ट मीटर लगाया जा रहा है, उस संबंध में हमें भय सता रहा है कि हमारी रोज़गार चली जाएगी। उस संबंध में हमने ज्ञापन के माध्यम से धरना प्रदर्शन और मुलाकात के लिए भी ज्ञापन दिया हुआ है, लेकिन आज दिनांक तक उस संबंध में कोई जानकारी नहीं दिया जा रहा है हमारे संगठन को। इसके एवज में हम लोग पाँच दिन का संकेतित हड़ताल किए हैं और अगर हमारी मांग है, मुख्य मांग है कि जो हमारी रोज़गार ना छीना जाए।
और हम लोग विगत बारह से पंद्रह वर्षों से काम मीटर रीडिंग का काम कर रहे हैं, लेकिन हमारे साथ शोषण किया जा रहा है। माने पेमेंट को हर माह ठीक से नहीं मिल पाता। और दूसरा बात कहना चाहिए कि जैसे दूसरे राज्य में भी हुआ है कि जैसे मोहन यादव जी द्वारा एमपी सरकार में तो संविदा में जैसे उनको लाभ दिया जा रहा है, वैसे ही हम लोग का भी कहना है कि छत्तीसगढ़ में माननीय मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय जी द्वारा यहाँ भी किया जाए करके।
मीटर रीडरों ने कहा कि वे मुख्यमंत्री को अपनी मांगों से अवगत कराना चाहते हैं। और अब कुछ खबरें जिलों से। जांजगीर के भाजपा कार्यालय में जिला स्तरीय संगठन चुनाव को लेकर बैठक आयोजित की गई। बैठक में संगठन चुनाव प्रभारी जोगेश लांबा, नंद चौधरी, गिरधर गुप्ता और पूर्व संसदीय सचिव अम्बेश जांगड़े सहित अन्य पदाधिकारी मौजूद थे। श्री लांबा ने बताया कि जिला स्तरीय बैठक में बारह मंडल, तीन विधानसभा क्षेत्र में इकाई और बूथ संगठन गठन को लेकर चर्चा हुई। जांजगीर चांपा के बलौदा क्षेत्र के हेड़सपुर गाँव की निलंबित सरपंच शांतिबाई ने अकलतरा एसडीएम कार्यालय के बाहर आमरण अनशन शुरू कर दिया है। निलंबित महिला सरपंच का आरोप है कि उन्हें गलत तरीके से निलंबित किया गया है और अधिकारी उनके साथ न्याय नहीं कर रहे हैं। राजनांदगांव जिले के रामपुर गाँव के ग्रामीणों ने अवैध रूप से शराब बिक्री के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। ग्रामीणों ने एसपी कार्यालय पहुंचकर शराब बेचने वालों के खिलाफ कार्रवाई करने और आरोपियों को जिला बदर करने की मांग करते हुए पुलिस अधीक्षक को ज्ञापन सौंपा। ग्रामीणों ने कहा कि शराब बिक्री का विरोध करने पर शराब कोचियों द्वारा उनके साथ मारपीट की जाती है।
जांजगीर की सिटी कोतवाली पुलिस ने रिहायशी इलाके की जमीन दिखाकर कृषि जमीन की रजिस्ट्री कराकर लाखों रुपए की धोखाधड़ी करने के आरोप में एक आरोपी को गिरफ्तार किया है। इस मामले में पहले भी तीन आरोपियों की गिरफ्तारी की जा चुकी है। गिरफ्तार आरोपी ने ठगी की राशि से कार और मोबाइल खरीदा था, जिसे पुलिस ने जब्त कर लिया है। और अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर से। नई दिल्ली में पहले एशियाई बौद्ध शिखर सम्मेलन को संबोधित करते हुए राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने भारत को धम्म की पवित्र भूमि बताया। सर्वोच्च न्यायालय ने व्यवस्था दी है कि सभी निजी संपत्तियां समुदाय के ऐसे भौतिक संसाधनों का हिस्सा नहीं जिन्हें सरकार अनिवार्य रूप से पुनः वितरित कर सके। छत्तीसगढ़ राज्य अलंकरण पुरस्कारों की घोषणा, पत्रकार भोलाराम सिन्हा और मोहन तिवारी को चंदूलाल चंद्राकर स्मृति पत्रकारिता पुरस्कार दिया जाएगा। और रायपुर दक्षिण विधानसभा उपनिर्वाचन के लिए होम वोटिंग, घर घर पहुंचकर बुजुर्गों और दिव्यांग मतदाताओं का लिया जा रहा है वोट। और इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।